Hi everyone, first of all good morning to all of you. So welcome back to my YouTube channel. आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे महात्मा गांधी जी के बारे में। सो, महात्मा गांधी जी का बहुत बड़ा Contribution रहा है इंडिया के अंदर, और महात्मा गांधी जी का Contribution आपको साउथ अफ्रीका के अंदर भी देखने को मिलेगा। सो, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हम एक क्वाड से स्टार्ट करेंगे। खुद में वो बदलाव कीजिए जो आप दुनिया में देखना चाहते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी मोटिवेशनल है, ठीक है। तो अगर आप किसी दुनिया में जो बदलाव देखना चाहते हैं, सबसे पहले आपको खुद में वो बदलाव करना चाहिए। तो महात्मा गांधी जी के बारे में आज हम पढ़ेंगे, फ्रॉम Birth से लेकर टिल डेथ तक जितने भी महात्मा गांधी जी के Contribution है, जितने भी महात्मा गांधी जी के द्वारा Movements लाए गए हैं, उन सबको हम डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले मैं आपको जहाँ पे बताना चाहूँगा, कल मैंने एक वीडियो डाला था डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी के बारे में। आपने अगर वो वीडियो नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में मैं आपको उसका लिंक दे दूंगा, वहाँ से आप उसको देख सकते हैं। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले न्यूज़ में क्यों थे महात्मा गांधी जी? सेकेंड अक्टूबर 2022 को क्या होता है, वन फिफ्टी थर्ड जो है Birth एनिवर्सरी जो है सेलिब्रेट की जाती है of the father of nation Mahatma Gandhi ji की। स्वच्छ भारत दिवस 2020 सेलिब्रेटेड किया गया था on the occasion of Gandhi Jayanti के ऊपर, ठीक है, with the distribution of Swachh Puraskar by the ministry of Jal Shakti. उसके बाद गांधी जी सभी जानते हैं एक सोशल रिफॉर्मिस्ट थे, लीडर थे इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट के, और जिन्होंने इंट्रोड्यूस किया आइडिया कौन सा, नॉन वायलेंट का, कि कोई भी काम करना है हमें नॉन वायलेंट तरीके से करना है। रेसिस्टेंट जिसको नाम दिया गया सत्याग्रह। नो स्टार्ट करते हैं हम सबसे पहले महात्मा गांधी जी के Birth के बारे में। सेकेंड अक्टूबर 1869 पोरबंदर के अंदर महात्मा गांधी जी का जन्म होता है। कहाँ पे है? गुजरात के अंदर। गुजरात में महात्मा गांधी जी का जन्म होता है। महात्मा गांधी जी, महात्मा गांधी जी लॉयर थे, पॉलिटिशियन थे, एक सोशल एक्टिविस्ट थे और इसके साथ साथ एक राइटर थे, ठीक है। उसके साथ nationalised, nationalist movement against the British rule, जिनका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल रहा है। साउथ अफ्रीका की बात करें तो 1893 से लेकर 1915, ठीक है। तो जहां पे आप देख सकते हैं महात्मा गांधी जी की पार्टिसिपेशन 1893 से लेकर 1915 ये साउथ अफ्रीका के अंदर रही थी। इसमें इन्होंने सक्सेसफुली जो लड़ाई लड़ी थी रेसिस्ट रिजाइम की, जो कि साउथ अफ्रीका में आपने बहुत सारे, अ, आपने देखा होगा, with the noble method of mass agitation which he called Satyagraha. और जो आइडिया था सत्याग्रह का, ये किसको जोर देता है? पावर ऑफ ट्रुथ को जोर देता है, and the need to search for truth. तो जहां पे आप देख सकते हैं ये महात्मा गांधी जी के बारे में, महात्मा गांधी जी हमेशा से ट्रुथ के ऊपर ही विश्वास करते थे। उसके साथ including the oppressor had to be persuaded to see the truth instead of being forced to accept truth through the use of violence. By the struggle, truth was bound to ultimate triumph. अब आप यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करेंगे। देखिए, इंटरनेशनल डे जो होता है, international day of non violence, इसको ऑब्जर्व किया जाता है हर साल सेकेंड अक्टूबर को। सेकेंड अक्टूबर को क्या होता है, Birth एनिवर्सरी होती है महात्मा गांधी जी की। और गांधी जी, गांधी जी जो पीस प्राइज दिया जाता है कौन कौन सी फील्ड में दिया था? Social, economic and political transformation में through non violence and other Gandhian method, ठीक है। तो मा-, Gandhi ji peace prize is given for social, economic and political transformation.
अब यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया 1915 तक महात्मा गांधी जी की जो पार्टिसिपेशन रहा वो कहाँ रहा, साउथ अफ्रीका के अंदर। अब वापिस महात्मा गांधी जी इंडिया आते हैं, ही return to India from South Africa, कब आते हैं, 9 जनवरी 1915। ये आपको डेट याद रखनी है। अब यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट है, देखिए प्रवासी भारत, भारतीय दिवस ये सेलिब्रेट किया जाता है 9 जनवरी every year to mark the contribution of overseas Indian community in the development of India. ये आपके लिए डेज काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं, डेज, डेज के ऊपर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो प्रवासी भारतीय दिवस कब सेलिब्रेट किया था, 9 जनवरी एवरी ईयर, ठीक है। और महात्मा गांधी जी, अ, साउथ अफ्रीका से वापस भारत कब आए थे, ये 9 जनवरी को आए थे, ठीक है, 1915 को। अब यहाँ पे बात करेंगे satyagraha movement in India. Mahatma Gandhi ji, uh, believe करते थे धर्मा और non violence, dharma of non violence पे, अ, कुड यूनाइट ऑल इंडियंस। अब 1916 को क्या होता है, ये ट-, चल-, जाते हैं चंपारण में, बिहार में, to inspire the peasants to struggle against the oppressive plantation system, ठीक है। तो ऑप्रेसिव प्लांटेशन सिस्टम में ये, अ, महात्मा गांधी जी चंपारण की 1916 को, ठीक है। और 1917 को क्या होता है, इन्होंने ऑर्गेनाइज किया सत्याग्रह, किसके लिए, ताकि पीजेंट्स की सपोर्ट की जा सके खेड़ा डिस्ट्रिक्ट के अंदर, कहाँ पे, गुजरात में, ठीक है। Affected by crop failure and a plague epidemics, ठीक है। इस वजह से इनको ये गांधी जी सपोर्ट करने गए थे। और पीजेंट जो थे खेड़ा के could not pay the revenue and were demanding that revenue collection by relax, ठीक है। तो वो पे नहीं कर सकते थे, रेवेन्यू पे नहीं कर सकते थे, वो डिमांड कर रहे थे जो कलेक्शन है उसमें रेवेन्यू में उसको थोड़ी सी रिलैक्सेशन दी जाए। 1918 को क्या होता है, ये अहमदाबाद जाते हैं to organise a satyagraha movement amongst cotton mill worker. Cotton mill worker जो है, वर्कर जो वर्क करते हैं उनको प्रॉपर तरीके से वेजेस नहीं दिए जाते हैं, उसके अगेंस्ट जो है ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट महात्मा गांधी जी वहाँ पे क्या करते हैं, स्ट्राइक करते हैं, जिसको कॉटन मिल वर्कर स्ट्राइक जो थी अहमदाबाद के अंदर। 1919 को क्या होता है, इन्होंने डिसाइड किया कि ये लॉन्च करेंगे nation wide satyagraha against proposed Rowlatt Act. अब रोलाट एक्ट क्या था, 1919 को रोलाट एक्ट आता है, और रोलाट एक्ट क्या था, इसका मे-, मेन मकसद यही था कि कोई भी अगर सस्पि-, अ, सस्पेक्टेड पर्सन है, कि किसी के ऊपर डाउट है कि ये पर्सन किसी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व है, तो उसी, उसको विदाउट किसी ट्रायल्स के उसको अंदर डाला जाता था। तो इस तरीके से गांधी जी ने ये डिसाइड किया कि नेशन वाइड पे सत्याग्रह करेंगे किसकी, रोलाट एक्ट के। उसके साथ साथ अब यहाँ पे, अ, इसी रोलाट एक्ट के बेसिस के ऊपर दो लोगों को गिरफ्तार किया गया था 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला जो मास्कर हुआ जिसमें बहुत सारे लोग मारे गए। Seeing violence spread, Mahatma Gandhi called off the movement 18 April 1919, ठीक है। तो जलियांवाला बाग 13 अप्रैल 1919 को ये आपको याद रखना है, ठीक है। Non_Cooperation_Movement की बात करें तो 1920 से 22, दो साल चला जे। इसमें एट द कलकत्ता सेशन होता है जब कांग्रेस का सितंबर 1920 को, ही convinced other leaders of the, uh, need to start a Non_Cooperation_Movement in support of Khilafat as well as Swaraj, ठीक है। और at the Congress session at Nagpur in December 1920 Non_Cooperation जो प्रोग्राम था इसको अडॉप्ट किया गया, ठीक है।
और फरवरी 1922 को क्या होता है, महात्मा गांधी जी डिसाइड करते हैं Non_Cooperation_Movement को विड्रॉ करने के लिए। क्या होता है 1922 को, 1922 को क्या होता है, 1922 को चौरी चौरा, चौरी चौरा में जो लोग भड़क जाते हैं और एक पुलिस स्टेशन को वो जला देते हैं। इस ब-, ब-, बेसिस को देखते हुए गांधी जी कहते हैं कि हमने वायलेंस नहीं करनी है। जब इस वायलेंस को देखते हैं तो Mahatma Gandhi ji Non_Cooperation_Movement को विड्रॉ कर देते हैं। तो जहां पे चौरी चौरा का यही इंसिडेंट है, दो उन्नीस सौ बाईस को हुआ और Non_Cooperation_Movement कब चला, 1920 से लेकर 1922 तक। अब साल्ट मार्च और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की बात करें, सेवरल ईयर्स क्या होता है, Non_Cooperation_Movement वो खत्म हो जाता है और महात्मा गांधी जी फोकस करते हैं सोशल रिफॉर्म वर्क पे। 1930 को क्या होता है, गांधी जी डिक्लेयर करते हैं he would lead a march to break the salt. अब साल्ट लॉ बनाया गया, अंग्रेजों ने कहा कि बाहर जो है सभी चीज़ें बंद कर सकते हैं मगर साल्ट को नहीं बंद करते, उन्होंने साल्ट के ऊपर साल्ट लॉ बना दिया, ठीक है, साल्ट को काफ़ी ज़्यादा उन्होंने महंगा कर दिया। 90 उसके बाद क्या होता है, इस लॉ के अकॉर्डिंगली जो स्टेट जो होता है had a monopoly on the manufacturers and sale of salt, ठीक है, स्टेट के पास ये मोनोपोली हो जाती है कि मैन्युफैक्चर कर सकता है और साल्ट को सेल कर सकता है। मार्च को क्या होता है, 240 माइल जो होता है, 240 माइल चल के महात्मा गांधी जी आश्रम साबरमती से लेके कहाँ जाते हैं, गुजरात, गुजरात कोस्टल एरिया टोन डांडी, ठीक है, where they broke the government law, वहाँ पे वो गवर्नमेंट लॉ को वा-, वापस से क्या करते हैं, नेचुरल साल्ट वहाँ पे वो क्या करते हैं सी शोर पे बनाते हैं and boiling sea waters to produce salt, ठीक है। तो ये कुछ एक देख सकते हैं दांडी मार्च जो महात्मा गांधी जी की और सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट के बारे में। उसके बाद this mark the beginning of the civil disobedience movement. अब 1931 को क्या होता है, गांधी जी एक्सेप्ट करते हैं, अ, truce the Gandhi Irwin pact called off civil disobedience and agree to attend the second round table conference के लिए ये एग्री हो जाते हैं लंदन के अंदर, and the sole of representative of the Indian National Congress. After returning from London Mahatma Gandhi ji relaunch the civil disobedience movement को वापस से लॉन्च करते हैं। For over a year the movement continued but 1934 it lost its momentum, ठीक है। अब क्विट इंडिया मूवमेंट की बात करें तो क्विट इंडिया मूवमेंट काफी इंपॉर्टेंट है with the outbreak of the world war second. अब ये वर्ल्ड वार सेकंड के बारे में सभी जानते हैं, 1939 से लेकर नाइनटीन थर्टी, अ, सॉरी, 1945 ये सेकंड वर्ल्ड वार थी। और फेलियर जो था, failure of mission, uh, sir Stafford Cripps का, British cabinet, uh, ministers who went to India, Bharat आते हैं 1942 को with an offer that Gandhi ji found unacceptable the British. उसके बाद ये जब ये आते हैं कि ये कहते हैं कि आप हमारी इंडिया के अंदर जितने भी लोग होते हैं बोलते हैं कि आप हमारी मदद करो सेकंड वर्ल्ड वार में, फिर हम आपको क्या करेंगे, डेफिनेटली आज़ाद कर देंगे। तो महात्मा गांधी जी ने इसको Post_Outdated_Cheque का नाम दिया और इसको नकार दिया था, ठीक है। अब सोशल वर्क की बात करते हैं, महात्मा गांधी जी का काफ़ी ज़्यादा सोशल वर्क रहा है, ठीक है। He worked for the upliftment of untouchables और gave them a new name, उन्होंने नेम क्या दिया, हरिजन, जिसका मीनिंग क्या था, होता है चिल्ड्रन ऑफ गॉड। सितंबर 1932 को Mahatma Gandhi ji, A, B R Ambedkar sorry negotiated करते हैं Poona pact with Mahatma Gandhi.
His symbol of self reliance, self reliance के ऊपर इनका ज़्यादातर फोकस रहता था। He played a key role in pacifying people and averting the Hindu Muslim riots as tension rose before the during a partition of the country. उसके साथ साथ इन्होंने क्या किया था, हिंदुस्तान प्रचार सभा 1942 को इसको इसकी फाउंडेशन की, इसको फाउंड किया भारत के अंदर महाराष्ट्र में। और इसका एम क्या था ऑर्गेनाइजेशन का, प्रमोट करना हिंदुस्तानी को, a link language between Hindu and Hindi and Urdu. आप बुक्स की बात करते हैं, महात्मा गांधी जी के द्वारा कौन कौन सी बुक्स लिखी गई। हिंद स्वराज सभी जानते हैं, my experiment with the truth autobiography, ये काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में ये क्वेश्चन रिपीट हो चु-, हो चुके हैं। नो लास्ट में he was shot dead, Nathuram Godse के द्वारा महात्मा गांधी जी को गोली मारी जाती है 30 जनवरी 1948 को, और 30 जनवरी को ऑब्जर्व किया था मार्टियर, मार्टियर्स डे, ठीक है। तो 30 जनवरी को हम ऑब्जर्व करते हैं मार्टियर डे, जब महात्मा गांधी जी को नाथूराम गोडसे के द्वारा गोली मार दी जाती है। तो 1948 के अंदर जो है महात्मा गांधी जी की डेथ हो जाती है। सो ये था फ्रेंड्स आज का हमारा वीडियो महात्मा गांधी जी के रिलेटेड। कैसा लगा वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। Thank you friends, good bye and take care.